अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैं बनाने वाली हूँ chicken tandoor और उसकी हरी वाली chutney. आज हम इसे बिना ओवन का बनाने वाले हैं। माशाल्लाह इसका जो टेस्ट है रेस्टोरेंट जैसा ही आने वाला है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगा ये। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी ना तो प्लीज़ मुझे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी। सबसे पहले हम ले लेंगे 750 ग्राम chicken. इस तरह से आपको कटिंग करके मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। अभी हम ले लेंगे दही। दही का पूरा पानी chutney की मदद से निकाल लेना है आपको। मैंने पाव किलो दही का इस्तेमाल की हूँ। अभी हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट दो चम्मच। अभी हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच भर के। अभी हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर एक चम्मच। चाट मसाला हम डाल देंगे डेढ़ चम्मच। अभी हम इसमें डाल देंगे chicken tandoor masala दो चम्मच भर के हमें डालना है इसे। अभी हम इसमें डाल देंगे फूड कलर। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे नींबू। आधा नींबू का इस्तेमाल की हूँ मैंने। अच्छे से निचोड़ के हम ले लेंगे। अभी हम इसमें डाल देंगे नमक। अभी हम इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारे जो chicken को अच्छे से ये मसाले लग जाए। कम से कम मुझे पाँच से छः मिनट लग गए थे इसे लगाने में। इस तरह से आपको लगा के लेना है। ये देखिए, इस तरह से हम इसे अच्छे से लगा के ले लेंगे। ये देखिए, माशाल्लाह ये अच्छे से लग चुके हैं। अभी हम इसे एक घंटे के लिए मैरिनेट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तब तक हम इसकी हरी chutney बना लेंगे। अभी मैंने एक मुट्ठी भर के लिए हूँ पुदीना, एक मुट्ठी भर के लिए हूँ हरा धनिया, चार हरी मिर्च, आप तीखे के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, चार लहसुन की कलियाँ, आधा चम्मच ज़ीरा और दो चम्मच हम ले लेंगे चाट मसाला। अभी हम इसे मिक्सर के जार में पीस के ले लेंगे। अभी हम इसमें चाट मसाला और ये सब मिला के हम पीस लेंगे। अभी मैं इसमें डाल दूँगी नमक, एक बड़ा साइज़ का दही डाल देंगे हम चम्मच। अभी मिक्सर के जार में हम इसे पीस के ले लेंगे। आप पानी का इस्तेमाल बिल्कुल मत कीजिएगा, दही के पानी से आप इसे पीस के ले लीजिएगा। माशाल्लाह ये तैयार हो चुकी है। अभी हम इसमें डाल देंगे नींबू, आधा नींबू का इस्तेमाल की हूँ। अभी ये देखिए बन चुकी है हमारी हरी हरी chutney. अभी इसे हम फ्रिज में रख देंगे। ये देखिए ये भी मैरिनेट हो चुके हैं, एक घंटे के लिए मैंने रखी थी। अभी हम ले लेंगे पैन। पैन में डाल देंगे तीन बड़े साइज़ के चम्मच भर के तेल। तेल का इस्तेमाल ज़्यादा मत कीजिएगा, इतने ही तेल में ये माशाल्लाह अच्छे से हो जाते हैं। अभी हम एक एक करके chicken को इसमें इस तरह से डाल के पका के लेने वाले हैं।
एक साइड से आप कम से कम इसे पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दीजिएगा। पाँच मिनट होने के बाद में आप इसे आराम से पलटी कर ली, कर लीजिएगा। ये देखिए, आराम से हम इसे पलटी करके ले लेंगे ताकि इसका जो मसाला है वो निकले नहीं। ये देखिए, एक साइड से अगर आपको लगे कि आपका chicken पका नहीं है तो आप इसे दोबारा पलटी करके पका सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसी तरह से इसे पका के ले ली थी। और chicken जो है बहुत जल्दी पक जाता है, इस, इसके लिए आप ज़्यादा इसे पकाइएगा नहीं। ये देखिए पक चुका है। अभी हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे, बाकी के भी फ्राई करके ले लेंगे। ये देखिए ये पूर पक चुके हैं। अभी मैंने गैस पे रखी हूँ, इस तरह के आपको चन्नी लेना है। अभी हम इसे भून के लेने वाले हैं। जैसे रेस्टोरेंट में कैसे भून के लेते हैं वैसे हम इसे भून के लेंगे, उसका टेस्ट भी बिल्कुल भी वैसे ही आएगा। अभी हम इसमें थोड़ा सा इसमें लगा देंगे बटर और इस तरह से हम इसे अच्छे से भून के ले लेंगे। आप आराम से और ध्यान से इसे भून के ले लीजिएगा। अगर आपको पसंद नहीं है भुनना तो आप ऐसे भी खा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है इसे भुन भुना जाए। भुनने से ज़रा इसका जो टेस्ट है रेस्टोरेंट जैसा आता है, इसलिए आप भुनेंगे तो और भी अच्छी बात है। आप गैस को कम ज़्यादा करके इसे भुनिएगा। ये देखिए माशाल्लाह ये भून के हो चुका है। ये देखिए मैंने सब भून के ले ली हूँ। अभी एक कटोरी ली हूँ, कटोरी में मैंने कोयला गरम करके ली हूँ। अभी इसमें हम डालेंगे बटर और इसका थोड़ा सा ढक्कन झाँक के इसे नॉर्मली स्मोक दे देंगे कोयले की, ताकि और भी इसमें खुशबू आ जाए। ये देखिए माशाल्लाह इसको मैंने कम से कम पाँच से छः मिनट रख दी थी। अभी आप इसमें नींबू निचोड़ के खाइएगा, आपको बिल्कुल लगेगा ही नहीं आपने घर में बनाए हैं, आपको लगेगा आप कोई रेस्टोरेंट में खा रहे हैं। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी आपको वीडियो ये मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ में। चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।